चांपियन ऑस्टेलिया जी हाँ फानल में टीम इंडिया के शर्मनाथ प्रदर्शन के बाद ऑस्टेलिया छटी बार वर्ल्ड चांपियन बन गया है वेशुकप जीतने का सपना चकना चूर हुआ कैप्टन रोहिट चर्मा का विराट कोली का उमीद की जा रही थी कि जो टीम इंडिया शांदार प्रदर्शन थ्रूआउट दा सिरीज करती आ रही है वो फानल में एक बाद फिर कमाल दिखाएगी लेकिन 20 साल बाद जो ये मौका टीम इंडिया के हाथ आया था गवादिया ये कहें कि छीन लिया उस्टेलिया ने और ट्रेविस हेड ने शांदार सेंट्री लगाते हुए अपनी टीम को ये जीत दिलाई है और भारत को हरा कर वर्ल्ड कप जीत लिया है छटी बार और ऑस्टेलिया ने वर्ल्ड कप की ट्रॉफी औस लिए उठाने जा लेही है वर्ल्ड कप में जीत हासिल की आप जीतने का सपना टीम इंडिया का चकना चूर हो गया तो पहले बलेबादू ने फिर गेंट बादू निराश किया और भारत इंडिया ठाट्रेंट लेकिन जिस लक्षय को बनाने में टीम इंडिया को काफी स्ट्रगल करना पड़ रहा था उस लक्ष को आसानी से कहें कि टीम उस्टेलिया ने हसल कर लिए फाइनल में टीम प्रदर्शन ओसले काश्टी बार वर्ल चाम्पयन बना है ऊस्टेलिया डासू हमारे सयोगी लगातार उड़े हुए वासु एक सपना था कि वो पूरा हो जाएगा आज भारत अपने ही ग्राउन पर उस्टेला को हराएगा और वर्ल्ड कप की ट्रॉफिय उठाएगा अब बिल्कुल अपना देखिए कहीं ना कहीं पूरे देश में ये उमीद थी कि जिस तरह से भाती टीम ने प्रदर्शन किया था सुरू से लेके फाइनल मुकाबले तक भाती टीम एक भी मैच नहीं हारी सेमी फाइनल में भी हमने न्यूजिलेंड जो की एक सबसे प्रबल दाविदार जो है वो मानी जा रही थी इस वर्ल्ड कप की फाइनल में पहुंचने वाली टीम उसको भी हमने बहुत बुरी तरह से हराया था 397 रन का पहार जैसा लक्ष हमने वहाँ पे खड़ा किया था लेकिन फाइनल में आते आते भाती टीम जिस तरीके से आध दिन बर भाती टीम का प्रजशन रहा बिलकुल भी प्रभावित नहीं कर पाई हाला कि शुरू